नमस्कार दोस्तों, दोस्तों स्टॉक के बारे में बताने से पहले हम कुछ बताना चाहेंगे दोस्तों हमने भी इस चैनल के कंटेंड को इस तरीके से प्लैन किया है कि आपको अब एक दिन स्टॉक सेजेशन्स और एक दिन स्टॉक की नॉलिज मिलेगी और आज भी हम आपको एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताने जा रहे हैं जो आगे चल कर बहुत अच्छा रिटन दे सकता है दोस्तों किसी भी स्टॉक में इंवेस्ट करने से पहले आप उसके बारे में एक बार खुद जरूर जान ले चलिए अब आपको इसे स्टॉक के बारे में बताते हैं NHPC एक इलेक्ट्रिक के यूटिलिटी कमपनी है जिसकी शुरुआत 1975 में हुई थी ये कमपनी इंडिया की सबसे बड़ी और्गनाइजेशन है हाइडरो पावर डेवलप्मेंट में कमपनी और सोलर एंड विंड पावर में भी फैली हुई है कमपनी शेयर होल्डर को 55 प्रतिशत से ज्यादा का एरली डिविडेंट देती है NHPC ने टाटा पावर के साथ मिलकर औरिसा की गंजाम डिस्टिक्ट में 40 MW की सोलर पावर प्रोजेक्ट करने वाला है कमपनी कंस्ट्रक्शन एंड और प्रेशन ओफ हाइडरो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट पे काम करता है कमपनी का मार्केट कैप 32,746 करोड का है कमपनी का 70.95 प्रतिशत हिस्सेदारी प्रोजेक्ट के पास है कमपनी पिछले 3 सालों में 7.3 प्रतिशत सेल्स ग्रोज और 5.3 प्रतिशत की प्रोफिट ग्रोज पाच चुकी है कमपनी के पास 23,362 करोड का कर्ज है कमपनी 2021 में साल 3233 करोड की प्रॉफिट कर चुकी है कमपनी का P.E. रेशियो 10.26 और फेस वैलियू 10 की है कमपनी 4.91 प्रतिशत का डिविडेंड देती है बविश्य में कमपनी हाइडरो पावर सेक्टर में ग्रोथ पा सकती है कमपनी का नाम NHPC Limited है और उसका करेंट स्टॉक प्राइज 32 रुपए के आसपास है दोस्तों जैसा कि हमने बताया कि किसी भी स्टॉक में इंवेस्ट करने से पहले एक बार खुद जानकारी अवश्य ले हमारे या किसी और के केवल कहने पर इंवेस्ट ना करें आशाय दोस्तों आपको हमारे दोरा देगे जानकारी अच्छी लगी होगी यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद